लोकसभा चुनाव प्रचार में वेस्ट राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को congress आलाकमान ने दिल्ली में तलब किया। इस दौरान एयरपोर्ट से मुख्यमंत्री गहलोत सीधे राहुल गांधी के आवास उनसे मुलाकात करने पहुंचे। वहीं अगर सूत्रों के मुताबिक माने तो congress आलाकमान प्रदेश में पांच से छह सीटों पर कमजोर प्रत्याशी उतारने के मामले को लेकर गंभीर है। राहुल के आवास पर हुई बैठक में प्रियंका गांधी भी शामिल हुई और इसके अलावा प्रभारी महासचिव अविनाश पांडे और उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट भी इस बैठक में मौजूद रहे। दरअसल राजस्थान में एक नेता ने एक कई सीटों पर कमजोर उम्मीदवार उतारने की शिकायत राहुल और प्रियंका से की थी और इस शिकायत मिलने के बाद आलाकमान ने अन्य नेताओं से इस पर राय मांगी, जिसमें शिकायत सही पाई गई। इसके अलावा बैठक में राहुल ने Jaipur प्रत्याशी ज्योति खंडेलवाल के स्टिंग मामले पर भी अपनी नाराजगी जाहिर की और बैठक के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए अविनाश पांडे ने कहा कि टिकट बदलने पर कोई चर्चा नहीं की गई। ज्योति खंडेलवाल के इस मामले पर उन्होंने कहा कि ये कोई चर्चा का विषय नहीं है, ये किसी भी तरह से कोई चर्चा का विषय इस वक्त नहीं है।
मुझे खुशी है कि आने वाले फर्स्ट फेज का चुनावी रणनीति हमारी पूर्ण स्पष्टता के साथ में सभी क्षेत्रों में बहुत अच्छे मैसेज हैं और जो गति है हमारे कैंपेन की वो हम और तेजी से आगे।
आपको बता देते हैं, कमजोर प्रत्याशी उतारने की शिकायत पर congress के अध्यक्ष राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने अपने आवास पर बैठक बुलाई थी और इस बैठक पर ही हम आपको बता देते हैं लगातार मंथन किया गया, चर्चाएं की गई। और इसी खबर पर विस्तार से जानकारी देने के लिए वरिष्ठ संवाददाता नीरज मेहरा हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। नीरज जी, जिस तरह से बैठक की गई और इस बैठक में राजस्थान के पांच से छह प्रत्याशी बदलने की संभावना यहां जताई जा रही है, क्या कुछ जानकारी?
आज ज्योति, आपको बता दूं, जिस तरह राहुल गांधी ने अचानक मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, सचिन पायलट को दिल्ली बुलाया है, तो उससे साफ है कि कहीं न कहीं जो पांच छह सीटों को लेकर विवाद चल रहा है, जिस तरह धौलपुर करौली सीट को लेकर लगातार विरोध बढ़ रहा था, Jaipur में ज्योति खंडेलवाल जिस तरह स्टिंग ऑपरेशन में फंसी है, तो उसके बाद से इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं कि congress किसी तरह का रिस्क नहीं उठाएगी। हो सकता है क्योंकि चुनाव आयोग ने यदि ज्योति खंडेलवाल के मामले में कोई संज्ञान ले लिया तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी यहाँ से सीधे सीधे मजबूत हो जाएगी। तो इसीलिए आ, हो सकता है ज्योति खंडेलवाल का टिकट भी यहाँ से बदल दिया जाए। इसके साथ ही जो गोपाल सिंह गेडवा है उनकी सीट को भी बदलने को लेकर चर्चा है, क्योंकि वे काफी कमजोर माने जा रहे हैं। राजसमंद में भी माना जा रहा है कि देवकीनंदन काका को पहली बार लोकसभा का टिकट दिया गया, उससे पहले उन्होंने कोई चुनाव नहीं जीता है। हालांकि पार्टी के लंबे समय से कार्यकर्ता है, ये अच्छी बात है, लेकिन उनको भी लेकर कहीं न कहीं विचार विमर्श नए सिरे से हो सकता है। तो ये माना जा रहा है कि चुनावों से पूर्व, क्योंकि congress पार्टी किसी भी तरह का जोखिम नहीं उठाना चाहती है, भारतीय जनता पार्टी इन्हीं पांच छह सीटों पर अभी तक अपने उम्मीदवार तय नहीं कर पाई है और ऐसे में congress पार्टी ने उम्मीदवार तय कर दिया, उसके तीन चार दिन बाद तक भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवार तय नहीं किए हैं, तो कहीं ना कहीं पेच फंसा हुआ है और congress पार्टी भी नहीं चाहती है कि इन सीटों पर कमजोर प्रत्याशी हों।
जिन जिनके सामने bjp को वॉकओवर मिल सके। तो इसीलिए अशोक गहलोत और सचिन पायलट को उनसे उनको दिल्ली तलब किया है, उनसे बातचीत की जा रही है, अविनाश पांडे को बुलाया गया है और चर्चा की जा रही है कि इनके स्थान पर किन लोगों को टिकट दिया जाए या इनको टिकट बदला जाए, क्योंकि ऐसे मामले में पार्टी किसी तरह का संज्ञा जोखिम नहीं ले सकती है।
जी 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 नीरज, जिस तरह से बैठक के बाद प्रभारी अविनाश पांडे का कहना है कि Jaipur शहर से जो प्रत्याशी हैं ज्योति खंडेलवाल, उनके खिलाफ जो स्टिंग जग जाहिर हो चुका है, उसके बारे में उनका कहना है कि ये कोई चर्चाओं का विषय नहीं है, क्योंकि लोकसभा जो चुनाव है उनमें बहुत अहम रखता है राजधानी का चुनाव।
देखिए ज्योति देखिए ज्योति देखिए ज्योति आपको बता दूं, क्योंकि जो स्टिंग की बात आप कर रही हैं वो स्टिंग कोई बहुत महत्वपूर्ण नहीं है।
जी
सबसे बड़ी बात यह है कि एक सामान्य व्यक्ति से जब चर्चा की जाती है तो वो इस तरह के बयान देता है कि हाँ इतना पैसा खर्च हो जाता है, इसमें न तो खर्चा दिखाया गया है न खर्च करता हुआ दिखाया गया है, और एक चैनल की विश्वसनीयता पर ही उसके खिलाफ इस तरह टिकट नहीं बदलने की बात भी हो सकती है।
जी जी
जिस तरह ज्योति खंडेलवाल ने कहा कि जिस दिन का समय बताया गया है वो दिन वो Jaipur में थी, वो दिल्ली में नहीं थी, है ना। और जो बात बताई गई एक सामान्य बोलचाल की बात है, उसमें उन्होंने कहा कि हाँ पैसा तो खर्च होता है। तो ज्योति खंडेलवाल ने अपनी सफाई दी है, लेकिन फिर और चुनाव आयोग ने रिपोर्ट भी मांगी है, लेकिन जिसने स्टिंग किया है वो वहां पर सबूत नहीं पेश कर रहे, वहां पर सी डी पेश नहीं कर रहे, अपनी बात नहीं रख रहे। तो जब तक जिस व्यक्ति ने शिकायत की है, जिस चैनल ने स्टिंग किया है, वो अपनी बात चुनाव आयोग के समक्ष नहीं रखेगा तो ज्योति खंडेलवाल के खिलाफ एक्शन नहीं हो सकता, क्योंकि अभी तक ये क्रियान्विति नहीं हुई है, सिर्फ बातें हुई है। अभी तक तो उनको उम्मीदवार बनाया है, उन्होंने नामांकन भी नहीं किया, तब तो जब तक नामांकन नहीं करता तब तक तो वो प्रत्याशी भी नहीं है।
जी जी
तो ऐसे में, लेकिन फिर भी इसके बावजूद क्योंकि ये ऐसा स्टिंग हुआ है तो इसको गंभीरता से लिया गया है। राहुल गांधी ने वापस Jaipur बुला के, दिल्ली बुला के, माफ कीजिएगा, अशोक गहलोत से, सचिन पायलट से और जो है अविनाश पांडे से इस बात की चर्चा कर रहे हैं और हो सकता है इनका टिकट बदल दिया जाए, क्योंकि वो जोखिम नहीं उठाना चाहता कि हो सकता है आज के दो दिन बाद में कहीं जिस चैनल ने स्टिंग किया है वो सबूत चुनाव आयोग के समक्ष प्रस्तुत कर दे और उम्मीदवार बनने के बाद फिर उनका उम्मीदवारी निरस्त कर हो जाए, तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी एक तरफा चुनाव जीत जाएगा। तो इस बात से बचने के लिए congress पार्टी किसी अन्य प्रत्याशी के नाम पर विचार विमर्श कर सकती है।
जी
ज्योति।
जी नीरज, तमाम जानकारी देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो आपको बता दें, कमजोर प्रत्याशी उतारने की शिकायत पर उसके बाद congress के अध्यक्ष राहुल गांधी ने बैठक बुलाई और लगातार अब चर्चाएं की जा रही है।